अस्सलाम वालेकुम dear learners and welcome in the video. बात हो रही है Entrepreneurship एंड ग्लोबलाइजेशन की। हमने कहा था कि जो ग्लोबलाइजेशन है उसकी पेस आने वाले वक्तों में बढ़ती चली जाएगी, वैसे तो काफ़ी बढ़ चुकी है ऑलरेडी। और Globalized World के अंदर, इस ग्लोबलाइज विलेज के अंदर रहते हुए अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं तो आपका बिज़नेस इस ग्लोबलाइजेशन से ऑब्वियसली इफेक्ट हो रहा है और आप भी इस ग्लोबलाइजेशन के रंग में रंगे हुए हैं और अपने डिसीजंस को उसी के मुताबिक ले रहे हैं। अच्छा, ग्लोबलाइजेशन की डेफिनेशंस तो हमने देख ली हैं। ग्लोबलाइजेशन जहाँ पर चैलेंज लेकर आता है वहाँ Opportunities भी लेकर आता है और यही टॉपिक है हमारा कि we'll be talking about the opportunities and challenges in the globalized world. पहले तो हम ग्लोबल Entrepreneurship की डेफिनेशन देख लेते हैं। ग्लोबल Entrepreneurship की डेफिनेशन ये है कि global entrepreneurship is a process where firms act more innovative, efficient and entrepreneurial to alter and improve their product and services to compete in the international market. जब भी आप अपने मुल्क से निकल के दूसरे मुल्क में जा रहे हैं और दूसरे मुल्क में जाके अपनी चीज़ बेच रहे हैं तो इसको हम ग्लोबल Entrepreneurship कहते हैं। और उस ग्लोबल Entrepreneurship में चूँकि आप दूसरे मुल्क में जाके चीज़ बेच रहे हैं तो आपको इनोवेटिव भी होना पड़ेगा, आपको एफिशिएंट भी होना पड़ेगा, आपको अपनी क्वालिटी स्टैंडर्ड्स भी उस मुल्क के जिसे कहते हैं कवानीन के मुताबिक रखना पड़ेगा। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ और वो यही कि आपको ख़ुद ज़्यादा एंटरप्रेन्योरियल होना पड़ेगा, because culture को समझना, वैल्यू को समझना, मार्केट को समझना इटसेल्फ बहुत क्रिटिकल होता है। और आप यहाँ से अंदाज़ा लगाइए कि अगर आप एक एंटरप्रेन्योर हैं और पाकिस्तानी मार्केट में बैठ के एक चीज़ प्रोड्यूस कर रहे हैं और प्रोड्यूस करने के बाद आपने बेचना उसको किसी और मुल्क में है, तो आपको फिर दोनों मुल्क और दोनों मुल्कों के अंदर जो एक मार्केट है या जो एक सेक्टर है जिसमें आप डील कर रहे हैं, दोनों के डायनामिक्स समझने की आपको ज़रूरत पड़ेगी। इसीलिए ग्लोबल Entrepreneurship आसान नहीं है। अच्छा, क्या है ग्लोबल Entrepreneurship? हम ये कहते हैं कि when entrepreneurs decide to start or expand internationally, they should educate themselves about the culture, legal, political and economic forces in the foreign market. इस तैयारी के बगैर आप ग्लोबल मार्केट में जंप नहीं कर सकते बीइंग एन एंटरप्रेन्योर। और आपको जिस भी मुल्क में आप जाकर चीज़ बेचना चाहते हैं, चाहे आप सिंपली एक्सपोर्ट ही क्यों ना कर रहे हो, बाहर कोई सिर्फ कोई चीज़ ही क्यों ना बेच रहे हो, still you need to understand their culture, their values, their legal system and the political ties between the host country and the other country जिसके साथ आप डील कर रहे हैं। उसकी वजह ये आती है कि पता चले कि आपने ढेर सारे अपने पैसे जो हैं वो फंसा लिए और वेरी नेक्स्ट डे दोनों ममालिक के दरमियान में आ, कुछ इश्यूज़ हो गए हैं और उन्होंने फिल फॉर एक दूसरे के साथ ट्रेड्स के जो एग्रीमेंट्स हैं वो कैंसिल कर दिए और पता चले कि you are in a hot water. So इसीलिए लीगल सिस्टम के साथ पॉलिटिकल सिस्टम और वहाँ की इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। इसलिए हम बार बार कहते हैं ग्लोबल एंटरप्रेन्योर्स ज़्यादा रिस्क टेकर्स होते हैं। अच्छा जी।
क्या चीज़ लर्न करने की ज़रूरत है अगर आपने ग्लोबल मार्केट में जाना है? Being an entrepreneur you need to learn how to best adapt the product और the service to meet the foreign demand for a smooth entry. पहले हमने बात की थी अडॉप्शन की, अब हम बात करें अडेप्ट, यानी आपकी प्रोडक्ट को अगले मुल्क के कल्चर, वैल्यूज़ या उनके क्वालिटी स्टैंडर्ड्स या वहाँ के कस्टमर्स की नीड्स एंड डिमांड्स के मुताबिक आपको ऑल्टर करना पड़ेगा। जितना ज़्यादा बेहतर तरीके से आप उनके कल्चर को, उनके वैल्यूज़ को, उनकी डिमांड को उन समझते हुए, उनकी वैल्यूज़ को समझते हुए, कस्टमर की जो परसीव्ड वैल्यूज़ को समझते हुए अपनी प्रोडक्ट को डिज़ाइन करेंगे, सर्विस को डिज़ाइन करेंगे, उतना ज़्यादा आपके लिए आसान होगा किसी भी मुल्क के अंदर जाके चीज़ों को बेचना। अच्छा, जहाँ हम बात करते हैं ग्लोबलाइजेशन की और कंपटीशन की, बहुत से लोग आपको नज़र आएंगे कि वो एडवोकेट करेंगे कि ग्लोबलाइजेशन ने स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज जो लोकल मार्केट में डील कर रहे होते हैं उनको बहुत एडवर्सली इफेक्ट किया है। और बहुत से लोग आपको मिलेंगे जो ये एडवोकेट कर रहे होंगे कि ग्लोबलाइजेशन से चाहे स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज हैं उनके पास Opportunities बढ़ गई। सो, दोनों स्कूल्स ऑफ थॉट जो हैं, जो एक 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 सर्टन स्टैंड को एडवोकेट करते हैं, उन दोनों के पास अपने अपने आर्ग्यूमेंट हैं। हम इसको इस लेंस से देखते हैं कि एंटरप्रेन्योर हैं तो हमने प्रॉब्लम को भी अपॉर्चुनिटी के लेंस से ही देखना है। सो ग्लोबलाइजेशन क्या क्या Opportunities हमारे लिए लेकर आ रही है। सबसे पहली बात तो ये है कि ग्लोबलाइजेशन से आपने एक टर्म सुनी होगी, बॉर्न ग्लोबल फर्म्स। पहले अगर हम एक बात करें ट्रेडिशनल एक टिपिकल रूट की, तो हम कहते हैं कि अच्छा पहले आपने अपना बिजनेस शुरू किया, आपने लोकल मार्केट के अंदर अपने बिजनेस को अच्छे से एक्सपैंड कर लिया, ब्रांड को इस्टेब्लिश कर लिया, आपकी क्रेडिबिलिटी इस्टेब्लिश हो गई, बिजनेस चलना शुरू हो गया है, अच्छे रेवेन्यूज़ जनरेट होना शुरू हो गए हैं, अब आप अपने बिजनेस को ग्रो कर रहे हैं, अब लोकली अच्छे से ग्रो कर गए हैं, तो नेक्स्ट स्टेप ये है कि किसी इंटरनेशनल मार्केट में भी चले जाएं। यानी ये एक टिपिकल रूट है किसी भी बिजनेस को चलाने का। सेकंड ये है कि right from the day one you are selling your product in the international market, इसलिए इस टर्म को कहा जाता है born global firms. Small firms launched with cross border trade since its inception, यानी right from the day one आप जो भी प्रोडक्ट या जो भी सर्विस बना रहे हैं आप डायरेक्टली उसको इंटरनेशनल मार्केट में सेल कर रहे हैं। आपने देखा होगा बहुत से एंटरप्रेन्योर जो अपने सॉफ्टवेयर हाउसेस चलाते हैं या जिन्होंने दूसरे मुल्कों से जो फर्म्स ने आउटसोर्स की हुई है अपनी सर्विसेज को, वो यहाँ पर उनको जिसे कहते हैं अपनी सर्विसेज डिलीवर कर रहे हैं। So again right from the day one because of the globalization आप इंटरनेशनल हो सकते हैं, आपको बहुत लंबा चौड़ा सफ़र करने की ज़रूरत नहीं है। Second opportunity and that is service outsourcing, जिसकी हम अभी बात कर रहे थे। बहुत सी large firms, because labour developed countries में महंगी है और डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर ग्लोबलाइजेशन का एक बहुत बड़ा driver that is cost efficiency. Large firms अपनी कॉस्ट को रिड्यूस करना चाहती हैं, तो उन्होंने बेसिकली क्या किया हुआ है कि अपने जितने भी सर्विस सेंटर्स हैं वो डेवलपिंग कंट्रीज़ की तरफ जो है वो थर्ड पार्टी को दे दिए हैं और कॉल्स जहाँ से भी आप दुनिया से करें, कॉल बेसिकली मिसाल के तौर पर आपने प्रोडक्ट बाय की है and you are living in UK और आपको कोई इशू आया है तो आपने उसको कॉल किया है, तो आपकी कॉल हो सकता है पाकिस्तान या इंडिया या बांग्लादेश या इस तरह चाइना की किसी एक कंट्री में लैंड कर रही हो और कस्टमर सर्विस सेंटर उनका वहाँ से ऑपरेट कर रहा हो। It's called outsourcing. क्या है? A strategy where large firms access foreign labours for services through contract with independent providers. So आप एक सर्विस प्रोवाइडर हो सकते हैं, आप किसी भी लार्ज फर्म के लिए पाकिस्तान में एक कस्टमर सर्विस सेंटर, एक कॉल सेंटर ओपन कर सकते हैं। So this is because of the globalization. एक और opportunity and that is offshore. अच्छा, ऑफ शोर क्या है? ऑफ शोर में ये है कि strategy where the firms of the large firm reallocate their operations abroad for achieving cost efficiency and to access the knowledge workers. ख़ास तौर पर आईटी इंडस्ट्री में ये बहुत ज़्यादा देखने में आ रहा है कि लार्ज फर्म्स अपने सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस और अपने डेटाबेस डेवलपमेंट एंड मेंटेनेंस के लिए, आईटी सर्विसेज के लिए अपने जो जिसे कहते हैं सर्विसेज हैं, अपने ऑपरेशंस जो हैं वो किसी डेवलपिंग कंट्री में जहाँ पे लेबर एफिशिएंट है मगर चीप है और वहाँ पे नॉलेज वर्कर्स बैठे हुए हैं और वो उतना चार्ज नहीं करते जितनी चार्ज उनको डेवलप कंट्रीज़ में डेवलप कंट्रीज़ के जो है लेबर है वो चार्ज करती है। So they have basically set their entire setup and the operations in the other country और ये अब तो बहुत ही ज़्यादा हो गया है। ये आउटसोर्सिंग एंड ऑफशोर ये भी अपॉर्चुनिटी कहाँ से क्रिएट हुई है? Because of the globalization. फिर उसके बाद आता है इंफॉर्मेशन इंडस्ट्री, बिकॉज आईसीटी का दौर है, इंफॉर्मेशन इंडस्ट्री ने आ, हर तरफ जिसे कहते हैं अपना जादू जगाया हुआ है। बिग डेटा की बात हो रही है, डेटा साइंस की बात हो रही है। अच्छा, ग्लोबलाइजेशन के अंदर, एक ग्लोबल विलेज के अंदर रहते हुए लोग, हम बार बार कहना shared values, being an entrepreneur, आपने देखा होगा सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा इमर्ज किया है। सोशल uh, मीडिया के अंदर एक दूसरे के साथ शेयर्ड वैल्यूज़ uh, जिसे कहते हैं एक शेयर्ड कल्चर बहुत ज़्यादा इमर्ज हुआ है। वीलॉगिंग, इतने ऑन्टरप्रेन्योर्स हैं जो कि इस तरफ आए हैं, यूट्यूबर्स बने हैं, व्लॉगर्स बने हैं और वो बहुत ढेरों ढेर डॉलर्स कमा रहे हैं। बेसिकली बना वो वीडियो किसी और मुल्क में रहे हैं, देखने वाले उनके सारे फॉलोअर्स पाकिस्तान में बैठे हुए हैं and they are earning lot of money. हम उनको भी एंटरप्रेन्योर्स की कैटेगरी में कंसिडर कर सकते हैं because somehow they are making a money and they are providing services of entertainment. Because of globalization, ICT, लोग जुड़े हुए हैं एक दूसरे के साथ। चूँकि अब लोग ट्रैवल बहुत ज़्यादा करते हैं, ट्रैवल की वजह से बहुत सी ऐसी वेबसाइट्स जो ट्रैवलिंग इंफॉर्मेशन देती है, ऑनलाइन आप होटल बुक करें, पाकिस्तान का होटल है, लोकल होटल है, किसी इंटरनेशनल वेबसाइट पे चढ़ा हुआ है और कोई और किसी और मुल्क में बैठ के, बिकॉज पाकिस्तान में अब टूरिज्म ने बहुत बूस्ट किया है, so if they are coming to Pakistan तो वो ऑनलाइन होटल अपना बुक करवा रहे हैं। So see people if they are coming to the Pakistan from the other country, they can book their hotel, और लोकल जो हमारी होटल इंडस्ट्री है, they are getting the benefit of this globalize और information based you know world. उसके बाद आ जाती है, हमने जैसे हमने बात की कि डेटा एनालिसिस की बात हो रही है, ये सारी ग्लोबलाइजेशन के फ्रूट्स हैं जो कि नए नई Opportunities लेकर आ रहा है। इसी तरह स्किल इंडस्ट्री, जैसे हमने पहले भी बात की थी, ऑफ शोरिंग हो या आउटसोर्सिंग हो, बेसिकली ये स्किल ही है जो परचेज कर रही होती है डेवलप कंट्रीज़ या दूसरी कंट्रीज़ किसी दूसरे मुल्क से। So they get access to the knowledge workers, skill industry. और चूँकि स्किल इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा है तो आपने देखा होगा बहुत सी एजेंसीज खुल गई हैं which provide assistance for the global enterprises. वो ग्लोबल एंटरप्राइजेज ने अगर पाकिस्तान से किसी लोगों को हायर करना है तो वो डायरेक्टली करने के बजाय किसी थर्ड पार्टी को कॉन्ट्रैक्ट दिया होता है, वो उनके बिहाफ पे इंटरव्यूज़ कंडक्ट करके लोगों को सिलेक्ट करके फिर दुबई या कनाडा या ऑस्ट्रेलिया भेज रहे होते हैं। So again this is an opportunity if you want to open open a business जहाँ पर आप स्किल को ट्रांसपोर्ट कर सकें legally from this country to another country, this is also an opportunity. Conclusion, जहाँ पर Opportunities हैं वहाँ पे चैलेंजेस भी हैं और चैलेंजेस ग्लोबलाइजेशन के ज़्यादा क्रिटिकल हैं, बिकॉज अगेन हमने शुरू में कहा था it's a complex phenomenon. Challenges क्या हैं ग्लोबलाइजेशन के जो बीइंग एन एंटरप्रेन्योर आपने फेस करने हैं? सबसे बड़ा challenge culture, demographic and values. आप जानते थे पाकिस्तान में एक सर्टन कल्चर है, एक सर्टन डेमोग्राफिक्स है, पाकिस्तान में यंगस्टर्स ज़्यादा हैं, जापान में जाएँ तो वहाँ ओल्ड एज कम्युनिटी जो है उनकी भी रेशो बहुत ज़्यादा है, आपने किस तरह से डील करना है। लाइकवाइज लीगल सिस्टम पाकिस्तान में बिल्कुल मुख्तलिफ है, इंडिया में बिल्कुल मुख्तलिफ है, अमेरिका में बिल्कुल मुख्तलिफ है, कनाडा में बिल्कुल मुख्तलिफ है। लीगल सिस्टम्स किस तरह समझने हैं आपने। इकोनॉमिक रिस्क बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होता है, पता चलता है कि आज एक मुल्क है और उसके इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बहुत बेहतर हैं और वहाँ पर कोई इशू, कोई नेचुरल डिज़ास्टर, कोई डिजीज़ फूट पड़ती है, जिस तरह आजकल चाइना का इशू आ रहा है, and all of a sudden जो आपकी ट्रेड है उसके इश्यूज़ जो है वो सामने आ जाते हैं because of the uncontrollable economic environment of the other country. आपकी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर रही होती है आपके बिजनेस को। फाइनेंशियल इश्यूज़, पेमेंट कैसे करेंगे, किस तरह से आएंगे, कौन से बैंकिंग चैनल्स आप इस्तेमाल करेंगे, क्या आपके मैनेजर्स आपकी टीम के पास इंटरनेशनल बिजनेस में जाने के लिए वो स्किल्स रिक्वायर्ड हैं कि नहीं हैं। क्वालिटी स्टैंडर्ड्स, जिस तरह पाकिस्तान के बहुत से बिजनेसेस एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
और उनको क्वालिटी स्टैंडर्ड्स मेंटेन करने पड़ते हैं, सर्टिफिकेशंस शो करनी पड़ती हैं, प्रोडक्ट डिज़ाइन को चेंज करना पड़ता है, ऑपरेशंस को ऑल्टर करना पड़ता है। ये सारे चैलेंजेस हैं। जहाँ Opportunities हैं वहाँ चैलेंजेस भी हैं और इन चैलेंजेस को बीइंग एन एंटरप्रेन्योर आपने डील करना है। चाहे आप इंटरनेशनल मार्केट में जाएं या ना जाएं, you have to face all these challenges because आप इंटरनेशनल मार्केट में नहीं जा रहे, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट के कंपेटिटर्स आप तक ज़रूर पहुंच रहे हैं in the local market. So globalization is a complex phenomenon. Again it's tricky and you need to understand being an entrepreneur कि ग्लोबलाइजेशन आपके बिजनेस को किस तरह से इफ़ेक्ट कर रही है। आप इंटरनेशनल मार्केट में कैसे एक्सेस कर सकते हैं, इसकी स्ट्रैटेजीज के बारे में अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे।